नमस्कार मैं हुरवी सक्सेना और हम मेरे साथ देख रहे हैं रुवेल कंट समचार समय उत्ता परदेश के रामपूर से खबरा रही है जहां रामपूर के थाना सजाद नगर इलाके में एक प्लाइट में आग लगने के बाद वहां पर काम कर रहे हैं उसकी हाला सीरे बताए जा रही है सूचना पर फायर विवेक की गाड़ी पहुंची है जिसने आग पर काबू पाया है और घायल को यहां से रामपूर से बरेली के लिए रेफर किया गया है बताए जा रहा है कि घायल को किसी नीजी चकेस्टाइले बरेली में उफचार चल रहा है भाराल पर कैमिकल है क्या ची जल लगा है कोलता थोड़ी कोलता इतरह होता है अगरे अच्छा उच्छा इसके अदर यह जडाले इसके अंदर यह डाले डाला जाले ड्रमी रखिए में क्या है यह यह कि यह इसके अंदर लटा जाता है अब फिर क्या होता है मिक्स होता हो था है लुए अफ़िये गदए हो स्कृति है कि इसमें यह मशीनों में यहां पर गिरा किसमें था वो कि मालूम तो नहीं है अब भूआ ने यहां पर कित्ते लिवर रहती है हुआ उन्यापर वह भी मालूम है वाटाल हम तो थेगदार वाले तरफ से वहीं बारा लोग अच्छा तो तुम्हारा जो है वो श्रमबंग में को रिष्टेशन रिष्टेशन है के रहने वाले हो तो यहां पर तुम्हारे कौन सी फरम से कौन रहा रहां पूछने के पाथ सकिंदो तौछने पूछने तूझे तुझ तूछने के रांपूर में खड़े है रांपूर का पड़ता है थादा सजादगर उसी का इक राका है धमोरा जो Armory कि में चलता है ए ब्रेजपुरी की पुलिया है बताहएज़ारा ये प्लान्ट है जहां पर अभी कुछ समय पहले एक बरेली का एक सिर्मिक था जो यहां काम कर रहा है उनमेश नाम का उच्छ गया है और एसकी सूचना पर रांफूर की पूलिस पाउंची है जो मौके पर पहुंच तो रामपूर से सीधे बरेली भेजा गया है बाराल पुलिस जांच परताल में लगी है नमस्कार मैं हूँ रभी सक्सेना अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजेगा और हां हमें सब्सक्राइब और फालो करना बातारकी